So Hello Everyone और जैसे कि लास्ट अफडेट में बताया गाया था कि हमारा जो खुद का मैनिफेक्चरिंग मतलब 15 अप्रेल से जो है हमारा खुद का मैनिफेक्चरिंग वगेरा शुरू हो रहा है तो यह एक बहुत ही गुड न्यूज है और इसके साथी साथ जो है इसमें जो होंगे ह हमारे खुद के ऑन कैमरे और इसमें जो वैब कैम हांटर वे अगेरगा इसमें काम शुरू होगा तो यह बहुत ही बड़ी एक गुड न्यूज है तो दोस्तों आपको यहां पर थोड़ा सा जो है ना इमोशनली सोजने के बजाए आपको यहां पर ज़रूरत है प्रैक्ट प्रेले वो तो आजा है फिर यह देखेंगे दोस्तों यहां पर जब कोई भी बड़ी कंपणी आती है तो वो फ्यूचर की प्लानिंग को लेकर के चलती है और मिस्टर एश मुबारे साब फ्यूचर की प्लानिंग को देखते हों सारी चीज़ें यहां पर ला रहे हैं और एक कोश्चन और आएगा कि क्या यह जो हमारे प्रोड़क्स आएंगे जो भी फिजिकल प्रोड़क्स कैमरा वगरे क्या इससे भी जो है में फाउंडर्स को इंकम होगी या कुछ होगा तो दोस्ते इसके लेकर अभी ऐसा कुछ अपडेट नहीं है लेकिन इंपोर्टन यह यहां पर यह है कि हमारे पास जो कॉलेटी आएगी वह जो भी कैमरे वगेरा आ रहा है या जो वैब कैम हर्ड़वेर आएंगे तो यह जो है टोटली AI बेस्ट होने वाले आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का इसमें यूज होगा तो यह बहुत ही जबरदस्त प्रोड़क्ट आने वाले हैं तो आप सोचेंगे मार्केट में कई तरह के जो हैं वैब कैम वगेरा मौझूद है तो हमारे इसमें स्पेशल क्या होगा दोस्तों इसलिए यहां पर कुछ होगा क्यों कि यह आने वाले दिनों में ना सिर्फ आप कैमरा वैब कैम बलके इसके अलावा और कई चीजें जो बैक में तयार हो रही होंगी तो उस पर हमें आने वाली जो चीजें उस पर ध्यान देना होगा और अब वेट और वाच का टाइम जो है बोल सकते हैं कि खत्म हो चुका है अब वो टाइम नहीं बचाए कि वेट और वाच अब जो हो रही है सारी चीजें सामने ह तो अभी wait and watch अब्दु को भी हटाना पड़ेगा और 15 अपरिल से ये manufacturing शुरू हो रहा है तो इसमें आप ये मत बोलीगा कि ये product क्या launch हो रहा है launch नहीं हो रहा है launch नहीं हो रहा है ये हमारा manufacturing अभी शुरू होरा है manufacturing शुरू होने के बाद में वो कब आता है market में किस तरह से ये जाता है ये देखने वाली बाते होती तो ये सारी चीजों का आप तोड़ा सा अपने mind से अभी हटा दीजे कि ये अभी publicly launch हो रहा है या हमारे लिए launch हो रहा है अभी important ये है कि इसका manufacturing शुरू हो रहा है तो कोई भी product जब market में आता है तो वो पहले तयार किया जाता है उसका manufacturing होता है फिर वो तयार होता है तयार होने के बाद में पहले उसका testing होता है testing होने के बाद में फिर वो product जो है market में आता है अब ये market में का बाता है क्या आता है ये बात की process है अभी इसके बाद में हम बात में देखेंगे लेकिन अभी important यहाँ पर यह है कि हमारा जो manufacturing शुरू होगा इसके बाद में एक नया एक और चीज हमारी digital जब product market में आएंगे किस तरह से धूम मचातें तो रहेगा अभी सवाल है O Connect का जिस तरह से हमारा digital product तैयार हो रहे हैं चाहिए O Connect हो और भी जो दूसरे product हैं तो यह अपने ही level पर जबरदस काम करने वाले हैं तो इन चीजों को हमको समझना है और O Connect का कभी भी जो है update हमारा back office में आ सकता है OES में किस तरह से इंटर होता है यह देखने वाली बात interesting रहेगी और इसमें जब physical product भी future में जब हैं में देखने को मिलेंगे तो यह भी एक अच्छा mind blowing चीज होगा तो future की technology पर हमको विश्वास करना है future stick चीजों को अगर हम देख रहे हैं तो हमको थोड़ा सा दूर का vision जो है ले करके चलना पड़ेगा और कोई भी चीज को फिर emotional जो आपके comments होते हैं या emotional बाते होती है तो इसको थोड़ा सा control practically सारी चीजों को जो है सोचना पड़ेगा तो यहाँ पर सभी चीजे प्रेक्टिकल ही है और सभी चीजे हमारी यहाँ पर products ready हो रहा है सारे digital product भी यहाँ पर तयार हो रहा है तो सारी चीजें जो भी हो रहा है हाँ पर सब कुछ practically हो रहा है तो emotions को control करें और जो practical चीजे हो रही है उसको देखी है और यह जो हमारे quality आएगी webcam की quality हमारी जो होगी जो हमारे on camera होंगे आपने देखा होगा कुछ दिनों पहले on passive की official website पर एक photo एक आया था screenshot आपने देखा होगा एक picture आई थी जिसको लोगो टेक आफिस में जो भी updates आती है उसको नजार बनाया रखिए